राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वा बंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं आपके लिए लाएं हूँ मार्ख्षिश मास में गुरुवार के दिन किये जाने वाले महालक्ष्मी व्रत की कथा बंधों मार्ख्षिश मास में गुरुवार के दिन महालक्ष्मी व्रत करने का बहुत महात्व है कहा जाता है कि जो मनुष्य भी मार्ख्षीश मास में गुरु वार के दिन महालक्ष्मी के इन वर्तों को करता है उनके यहां जीवन में कभी भी धन की कमे नहीं रहती बंधों जो मनुष्य मार्ख्षीश मास में गुरु वार के दिन महालक्ष्मी के वर्त नहीं भे कर पा रहे तो वे सभी मार्ख्षीश में किये जाने वाले गुरु वार के दिन महालक्ष्मी वर्त की इस कता को अवश्य सुने उनके घर में भी महालक्षमी का स्थाई वास रहेगा बंधों यदि आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै महालक्षमी जरूर लिखें, बोलो महालक्षमी जी की जै हो भारत वर्ष के सोराष्ट देश में द्वापर युग की कहानी है सोराष्ट में एक राजा थे, उनका नाम भद राश्चा था वे बड़े प्राक्रमी राजा थे, और बहुत विद्वान और शास्त्रों के ग्याता थे उनकी पत्नी का नाम सुर्थ चंद्रिका था, में बहुत सुन्दर और पवित्रा असुलक्षना थी उनके यहाँ साथ पुत्र और एक कन्या थी, कन्या का नाम शाम बाला था वे राजा को दुगनी धन दोलत की प्राप्ति होगी, और वो उस धन दोलत से प्रजा को सुक दे पाएंगे यदि गरीब के घर रहूंगी, तो उसे धन दोलत प्राप्त होगा, तो वो स्वार्थी की तर है, अपने ही उपर रुपिया खर्च करेगा यह सोच महालक्ष्मी जी ने एक बुढ़ी औरत का रूप धारन किया, और राज महल में पहुँच गई यदि पी उन्होंने बुढ़ी औरत का रूप धारन किया, पर उनके चेहरे पर देवी का तेज था उन्हें देखते ही एक दासी आई और वृद आरत को देखकर उनसे बोली, आप कौन हैं? तब माता लक्ष्मी ने कहा बाली के मेरा नाम कमला है, मेरे पती का नाम भुबनेश्वर है, हम द्वारिका में रहते हैं तुम्हारी राने पिछले जनम में एक वेश्य की पत्नी थी, वे बहुत गरीब थे दारिद्रे के कारण रोज घर में जगडे होते थे, और उसका पती रोज उसे माता था इन बातों से तंग आकर वे घर छोड़ कर चली गई, तथा जंगल में खाली पेट भटकने लगी उसकी दुदशा पर मुझे बहुत दया आई, तब मैंने उसे सुक संपत्ती देने वाली महालक्ष्मी की कथा सुनाई तो उसने मेरे कहने पर श्री महालक्ष्मी का व्रत किया, महालक्ष्मी प्रसन हुई और उसकी गरीबी दूर हो गई उसका घर खूब धन दोलत संपत्ती से भर गया, बाद में दोनों पती पतनी पर लोग सिधार गए महालक्ष्मी व्रत करने के कारण वे दोनों लक्ष्मी लोक में रहे, जितने साल महालक्ष्मी का व्रत किया, उतने हजारों साल सुख भोग मिला इस जनम में उनका जनम राज घराने में हुआ, पर वह शी महालक्ष्मी का व्रत करना भूल गई मैं उसे यह याद दिलाने यहां आई हूँ, दासी ने उन्हें प्रणाम किया तथा शी महालक्षमी का ब्रत कैसे किया जाए ये सब पूछा, भुडिया रूप धारन किये हुए महालक्षमी ने पूजा की विधी बताई, इसके बाद वह दासी माता को प्रणाम कर रानी को ब रानी को अपने इश्वरे का बहुत घमंड हो चुका था वह संपत्ति वा अधिकार के कारण उनमत हो उठी दी और बुढिया की बाते सुनकर आग बबूला हो गई बुढिया रूपी महालक्ष्मी जी पर बरस पड़ी रानी का यह सुभाव तथा अपना अनादर देखकर माता ने वहां ठहना उचित ना समझा और वापिस चली गई मार्ग में उन्हें राज कुमारी शाम बाला मिली शाम बाला को महालक्ष्मी ने सारी बात बताई शाम बाला ने अपनी मा की और से शी महालक्ष्मी माता से शमा मांगी उन्होंने शाम बाला को शी महालक्ष्मी वरत के बारे में बताया उस दिन मार्ग शी श्मास का पहला गुरुवार था शाम बाला ने परम शद्धा से माता महालक्ष्मी का वरत किया और शाम बाला का विवहां किसी राज कुमार से हुआ और वहें धन दोलत एश्वरे और वैभव से माला माल हो गई पती के साथ ससुराल में आनन से दिन बिचाने लगी इधर शीमाल लक्षमी का रानी पर प्रकौप हुआ और राजा रानी को खाने तक के लाले पड़ गए ऐसी हालत में रानी ने राजा से निवीदन किया कि हमारे दमाज इतने बड़े राजा हैं तो क्यों ना उसके पास च नहायता मांगी जाए अपना हाल उन्हें बताएं वेह जरूर हमारी मदद करेंगे इस बात पर वेह उनके रज्जप में पहुँचकर एक तलाब के किनारे अराम करने लगे तब वहां से आते जाते दासियों ने उन्हें देखा उन्होंने विनम्रता से पूछा कि वे कौन हैं जब उन्हें पता चला कि रानी शाम बाला के पिता है तो वे दोड़ते हुए उनके पास गए और सारी बात पताई उन्होंने राज परिधान भेज कर बड़े ठाड से उनका आदर सतकार किया खान पान करवाया और जब वे लोटने लगे तो उन्हें सोने की मोहरों से हुआ घड़ा दिया राजा भद्राश जब घर पहुँचे तो रानी बहुत खुश हुई जब सोने की मुद्राओं से भरा हुआ घड़ा राजा के हाथ में देखा पर जब उसने देखा कि घड़े में तो कोईला भरा हुआ है उसे बहुत ग्रोधाया और उसे नहीं पता ये सब महालक्षमी के प्रकोफ से हुआ है अब रानी स्वेयाम अपने प्र Skills के पास गई तब मार्क्षिश मास का अंतिम गुरुवार था तब शाम बाला ने स्वेयाम भी महालक्षमी का वरत किया और अपनी माता से भी वरत करवाया पी रानी अपने घर आई तब उसे महालक्ष्मी की कृपा से राज पाठ धन दोलत एश्वर प्राप्त हुआ कुछ दिनों बाद राज कन्या शाम बाला अपने पिता के घर आई तो उसे पुरानी बातें याद आई कि शाम बाला ने अपने पिता को घड़ा भरा कोईला दिया था तब उसने अपनी पुत्री का कोई आदर सतकार ना किया बलिक अपनी पुत्री का अनादर किया उसे बुरा भला कहा तब शाम बाला अपने ससुराल की ओर चली गई जाते समय पिता के घर से थोड़ा सा नमक ले लिया जब वह पती के घर पहुंची पती ने कहा कि माईके से क्या लाई हो तब वह बोली मैं माईके से वहां का सार लाई हूँ इसका अर्थ क्या है तब शाम बाला कहने लगी थोड़ा सा धीरज रखिये सब बतलाती हूँ शाम बाला ने भोजन बनाया और सारा भोजन बिना नमक के बनाया जब उसके पती ने भोजन चखा तो कहा कि भोजन में तो नमक नहीं है तब शाम बाला ने थाली में नमक डाला सारा भोजन स्वादिष्ट लगने लगा तब शाम बाला बोली यही है वह माईके से लाया हुआ सार दोनों हसी मजां करते हुए भोजन करने लगे बंधों जो मनुश्य भी शद्धा भाव से शी महालक्ष्मी की पूजा करेगा और मा महालक्ष्मी का मार्ग शीश्मास के गुरुवार के दिन वरत करेगा मा उनकी हर मनो कामना पूरी करेंगी उनकी जोली खुश्यों से भरेंगी उन्हें हर प्रकार का सुख प्रदान करेंगी बंधों बोलो माता महा लक्ष्मी की जय हो राधे राधे जय शी कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेर भी जरूर करें धन्यवाद